Hey everyone, welcome back to my channel, कैसे हो आप लोग, I hope you all are doing great, तो आज की वीडियो थोड़ सी different है हो guys, क्योंकि आज की वीडियो में किसी गाने पर रियाक्षन नहीं होने वाला है, जैसे कि टाइटल में आपने पढ़ी लिया होगा कि ये वीडियो किस बारे में है, तो ये वीडियो है 1971 के वार के जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच हुई थी, और इन दोनों के बीच क्यों लड़ाई हुई थी, और बांगला देश जो आज हमारा एक परूशी देश है, वो पहले पाकिस्तान का ही एक भाग था, लेकिन बाद में वो कैसे एक अलग देश बन गया, तो इसके बारे म अब हमें इसी वीडियो में पता चलने वाला है, तो मैं गानों पर mostly react करती हूँ, जैसा कि आप सब लोग जानते ही होंगे, बट कभी-कभी मैं कुछ ऐसे वीडियो पर भी reaction कर देती हूँ, जो कि unusual होते हैं, जिन पर I think बहुत कम लोग reaction करते हैं, तो मैं भी चाहती हूँ कि मेरी audience भी इस amazing वीडियो को देखे, उससे कुछ सीखने की हम कोशिश करेंगे, इस वीडियो के तुरू हम कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, वीडियो काफी लंबी है, 35 मिनट की है, तो मैं चाहूँगी कि आप लोग वीडियो पूरा देखे, और समझे, चीजों को समझे, ह सारी चीज़े मैं last time mention करूंगी, हमें अपने इतिहास के बारे में, अपने भुगोल के बारे में and हमारे जो सेनाएं हैं, जैसे कि थल सेना, जल सेना and वायू सेना, जितने भी सेनाएं हैं, उन सब के बारे में हमें knowledge होनी चाहिए, हमें अपने पूरवजों के बारे में, श् जरूर से जानो कि इनके पीछे क्या कहानी थी, क्योंकि अंग्रेजों ने बहुत साल तक हमारे देश पे रास किया है, और उन लोगों ने काफी जादा हद तक हमारी इतिहास को मिटाने की कोशिश की है, तो अब हमारा फर्ज बनता है कि हम उनके बिटाय हुए इतिहास को दोबारा से जाने, अपने जित्ते भी सारे बच्चे है, आसपास अगर आपके कोई बच्चे होंगे, तो उनको भी बताएं आप कि ये ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, ये सारी चीज़े आपको बतानी चाहिए और आपको भी सीखनी चाहिए, हम यूथ क्या करते हैं, हमें मुवीज एड रैप सॉंग्स, इन सब के बारे में बात करने में ज्यादा इंट्रेस्ट होता है, बट मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, कि आप प्लीज अपने देश के बारे में, अपने इतिहास के बारे में, अपने भगवान के बारे में, सब कुछ हम क्यों भगवान कहते हैं, उनको, ये भी जाने, ये भी खोजे, ये भी ढूंडे, इन सब वीडियोज को आप ज़्यादा वैल्यू करें, बजए कि आप मतलब जो ऐसी चीजों को देखते हो, जिससे कुछ सीखने को नहीं मिलता है, या अगर हमारा यूद अच्छा करेगा, अच्छा सीखेगा, तभी आप लोग आगे बढ़ेंगे हमारा देश, इन्टेलेक्शियोल होगा, ये कहा रहा था मुझे, चलो, वीडियो स्टार्ट करते हैं, जाहिन, सबसे पहले एक वर्णिंग भईया, पाकिस्तान के लोग इस वीडियो को न देखे तो ही अच्छा है, क्योंकि इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे हमारे भारत के बीर सिपाहियों ने, दो साइनिकों ने मिलकर पाकिस्तान के 93 हजार फाजियों को घुटने टेका दिया था, और दुनिया का सबसे बड़ा हार हुआ था, और भारत के दो साइनिक मारे गए थे, लोंगे वाला में, हम इस वीडियो में बताएंगे कैसे PNS गाजी को डुबा दिया गया, ये भी बताएंगे कि चाइना पाकिस्तान का इतना बड़ा दोस्त बनता है, लेकिन 1971 में क्यों नहीं बचा पाया, ना चाइना बचा पाया, और ना ही अमेरिका बचा पाया, इस वीडियो में हम A to Z बाते करेंगे, अगर आप इस वीडियो को कम्प्लीट देख लेते हैं, तो कोई भी पाकिस्तानी के हसियत नहीं होगी, कि आप से आखें मिला सके, इसलिए इस वीडियो को देखते रहिएगा, यदि आप राष्टवादी अगर भारती हैं, तो ही इस वीडियो को देखें, पाकिस्तानी और बाहर के चाइनीज वगरा लोग इस वीडियो को न देखें, यह उनके लिए एक तरह का वर्णिंग है, क्योंकि इसमें हम भारतीय सेना के हर उस वीर गाथा को बताएंगे, जो एक हर भारतीय सुनना चाहता है, A to Z उस बातों को बताएंगे, पाकिस्तानी इस वीडियो को क्यों न देखें, तो भाई आप देख लिए यहां क्यों न देखें, यह बंगलादेश बंगलादेश नहीं था, बनकि यह उस वक्त पुर्वी पाकिस्तान था, पुर्वी पाकिस्तान के लोग बंगाली भासा को बोलते थे, पाकिस्तान के लोग इन लोगों को बड़ा भद्दे मजाक करके बोलते थे, तुम लोग गदे हो, कुछ नहीं जानते हो, किसी काम लाइक नहीं हो, यूजलेस हो लोग, तुम लोग छोटे हो, काले हो, मतलब उल्टा सीधा मजा कर रहे, पस्चमी पाकिस्तान के लोग इधर के लोगों को पसंद नहीं करते थे, हो गया नहले पैदाला 1970 में, 1970 में इस उन्हों ने अपना भासड दिया, 17 मार्च को, और कहा कि अब हम इस पुर्वी पाकिस्तान को एक अलग देश बनाएंगे, जिसका नाम रहेगा बंगला देश, इस भासड के वज़ए से आर्मी ने, पाकिस्तान की आर्मी ने ने 25 मार्च 1971 को गिरफतार करके, अब पस्मी प पाकिस्तान में अरेश्ट करके, बंदी बनाकर रख दिया, और यहां पर जुल्म करना चालू कर दिया, कहां पर भाई तो पुर्वी बंगाल में, पुर्वी पाकिस्तान में ने पुर्वी पाकिस्तान में इन्हों जुल्म करना चालू कर दिया, सेख मुझीबुर रहमान क के गिरफतारी के विरोद में यहां मुक्ति वाहीनी नामकर एक विद्रोही गुठ तयार हो गया था लेकिन पाकिस्तान के पच्कितान पे इतना भयानक जुल्म किया कि इस पुरुवी पाकिस्तान में इस पस्वी पाकिस्तान के लोगों ने यहां पर 30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 यहां जिन्दा रहेंगे तब तो और यहां 10 लाख लोग भारत में आगए तो इंदरा गांदी जानती थी कि जब तक यहां सांती नहीं होगा तब तक यह लोग वापस नहीं जा सकते थे और सांती का एक ही था कि यहां पर घुश के इनको मारा जाए ताकि यह पस्मी पाकिस्टान वाले लोग यहां पर सुधर सके तो इंदरा गादी ने इसके लिए बात की जनरल फील्ड मारसल मानिक सासे उन्होंने सेना परमुक मानि मानिक सासे कि आप अभी युद्ध कीजिया हम आदेश देते हैं अभी युद्ध कीए बंगलादेश पे हम अपने पडोसियों के इस तरह मरते नहीं छोड़ेंगे आप इस पे हमला कीजिये उस समय यह पुरी पाकिस्तान था मानिक साने कहा कि नहीं हम अमला नहीं करेंगे है कहीाल क्यों क्योंगाइज कि कहीर किम ःधने को महीने का मतलब बर्साथ का दिन सर पर है और समयाश का हलो अग्याव कैसा अगड़ा घाति है और अगल्यूंग दिया कि सिकंदर की फोज भी हांथी लेके आय इस मानिक शाने इंडा गांगी से कहा कि आप दो-तीन काम कर लीजे कब तक के लिए कि नॉवंबर तक हम लोग युद्ध नहीं करेंगे लेकिन अप्रेल से नॉवंबर के बीच में हम अपने सैनिकों को इस एरिया में लड़ने के लिए ट्रेनिंग दे सकते हैं और इसी में 1971 में हमारी जो थी भारत और रूस की एक सम चिंगारी की और पाकिस्तान तबाह हो जाता हित्फाक देखिए उस बारूत के देर पर खुद चिंगारी जलाई पाकिस्तान ने कैसे तो समझे कैसे हम लोग का था कि इधर हम लोग ओफेंसिव हो जाएंगे मतलब इधर भयानक हमलावर हो जाएंगे इधर हम लोग defensive रहें था वहाँ पर पाकिस्तानियोंने की बाप के सामने बेटी का रेप करते थे और उसके बाद बाप को मार के काते थे तू भी रेप कर तो मतलब मानवता पूरी खतम कर दिया गया वहाँ पर तो भारत ने कहा कि इधर हम defensive रहेंगे पाकिस्तान को यह खबर लग गई कि भारत इधर कमजोर हैं, अरे भैया, इधर हम कमजोर हैं, इधर कम-श्य։निक रखें हैं, इधर हम भाया लक रखें, तो इसका मतलब यह थोड़ी हैं कि हम कमजोर हो जाएंगे। वह यह का जाता है कि सोनार के घर का कचड़ा भी बनिया के बदाम से महांगा बिखता है। देखिया हम थंडी का इंतेजार ही कर रहे थे कि पाकिस्तान ने गलती कर दिया। उसने 3 दिसंबर को अचानक हमला कर दिया। श्रीनगर पे, पठान कोट पर, चंडीगर पर, यहां पर आगरा हवाई अड़े पर तवातोड हमला कर दिया। इयरफोर्स का इतना भयानक हमला पाकिस्तान का भारत पर हुआ, कि भारत देखते रग यहां पर पाकिस्तान की जहाजे इंट्री मार कहीं सब भारत में। उसकी एरफोर्स इंट्री कर दी, इतना भयानक हमला था, इतना भयानक कि भारत का एक भी सैनिक नहीं मारा, समझ रहना कि इतना भयानक हमला था, अरे भाई, आप यहां पर घूज जाएंगे, हमारे एक भी सैनिक नहीं मारा, भारत तो इसी का इंतजार कर रहा था, देहात में कहवत कर जाता है कि रोय के रानी तले खिये खोदा गई वह यह हम प्लाने कर रहे थे कि हमला करने के लिए कि आप हमारे पर हमला करिए दिए अब बिश्व का भी दबाव नहीं आएगा हमारे उपर कि वह यह हमला तो आप ने किया है अब हम लोग छोड़ेंगे नहीं भारत इसी भीच पाकिस्तान को एक खतरनाग खबर लग गई क्या थी खबर भई तो देखिया पाकिस्तान को खबर लगी कि भारत की जादे तर्श फोज इस पूर्वी पाकिस्तान की और डिप्लॉइड है और यहां राजस्थान के जैसल मेर जिला में एक जगह है लोंगे वाला उस लोंगे वाला में केवल और केवल 120 फोजी है और अगर पाकिस्तान ने सोचा कि 120 फोजीयों को हम रात और रात मार देते हैं तो उस समय एर फोर्स रात में लड़ाई नहीं कर सकती थी इसलिए इन्लों ने लोंगे वाला में इंट्री मार दी पूरी भायानक टाइंक ले कर और उसको वो लोग लोंगे वाला में घुसने के लिए चल दी और लोंगे वाला में भारत के पास केवल 120 सिपाही थे केवल 120 और उन पर वो हजारों की संख्या में टूट पड़े लेकिन घवराना नहीं चाहिए क्योंकि चीटियां तादात में कितनी भी क्यों न हो अब कुछ देख लड़ावा गिदर नुमें सेर बनावा सवाल अख नु एक लड़ावा तब गोबिन सिंग नाम रखावा था था आपस लड़ने आरा है न पाकिस्तान के और से वो ब्रिगेडिया तारिक मीर आरा है उसके पास टैंक अठाइस ओफोज है बहुत ही रफता से आरा है अठाइस ओर एकसो बीस इन इमाजन देस अब पिछे हट जीए क्योंकि आपको हमने आप बहादूराइस में नो डाउट लेकिन आप कैसे लड़िए गा उतनी भयानाट फोच के पास यहां उनोंने का आलसा सीख नहीं हट सकते हैं हम दिखा देंगे कि हम एकसो ब हम इन पर क्या पढ़ेंगे भारी बढ़ेंगे इनके पास नहीं टांक को उडाने के लिए कोई संसाधन थे टांक को मारने के लिए एक जीट पर लगा हुवई चोटासा तोप था और इनके पास Dallas लगे थे माइं इन्हों ने क्या किया जो खाली रिगिस्तान था न उसमें लगा दिया और जो खाना खाने वाला टिफिन होता है ना चार खंदे वला इसे उस टिफिन को इन लोगों ने रहतो रात ना बिछा दिया ऐसे लाइन से लाइन से पाकिस्तान की टैंक आई तो शुरुवात में तो भाया ओरिजिनल माइन्स था धाम से लगा पाकिस्तान की टैंक उड़ गई पाकिस्तान का एक टैंक उड़ा फिर दूसरा उड़ा तीसरा उड़ा पाकिस्तानी ये दम डर गया सब बिर्गेडिया तारीक मीर कहें कि भाया यहां तो माइन्स लगा के रखा है इन लोगों ने एक काम करो इंजिनियरों को बिलाओ पूरा माइन्स निकालो अब शेटे लगा दिन निकालने में एंजिनियरों आते थे तो डर के मारे टिंस निकालते सारीप्राइब बाब्रेती वे। जे सेथित, इस वरा buds is forget. अब उन्होंने कहा कि आदेश दिया हम राखम कुंदीजी सिंग 묘म जो झो ने था बालू पालू के बीच में हम इसे घड़े बना रखे थे जो थे चांदपूरी उन्होंने बालू के बीच में इसे गढ़े बना रखे थे हां बेखा दाम ने दो किलोमीटर तेरिया में उधर एक इधर बनाई तो चारो और से फाइरिंग होती थी पाकिस्तानियों को लगी ना कि भई हमको गलत इंफरमेशन मिल गया है 120 गो मिलके अईसे थोड़े मारेगा सब सब उधर से गोली इधर से गोली धाधर बंगोला दारू इतना भयानक कोई 120 आजमी मिलके अईसे मारता है नहीं भाई इतना भयानक अईसूंसाने एरिया में कहां से कौन मार रहा है एक हम तबाही मचा दिया कुलदीप सिंग जानी देख रहे हैं कि भाईया सब चक्काओ का फेका दिया इस चांदपूरी साब कोई सा करना चाहिए यह कोई वीडियो गेम खेल रहा है मार के धजी उड़ा दिया पाकिस्तान बच्चा है अपने बच्चा है बिगड़ गया आम से मारी है है इसे हम धजी उड़ा दिये हैं बचारा सबको पाकिस्तान के टाइम को दजी उड़ा के उस पे भारतीय साइनी खड़ा आगोकर फोटो खेच वा रहा था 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 फोटो खेच यह पूटो खेच यहां पे आने वाली पीडियों को यह प्रेना दिए मतायई इतना सूंदर गाड़ी लेकि आया था पाकि लेकिन क्या कीजेगा बच्चा भीगड जाता है दोना ही पड़ता है यह हाल कर दिया रात भर में सोचिए रात में इतना बुरा मारा है दीन में दिखता तो कुछ दाल दा पूरा दिया मेजर कुलदीप सिंग चांदपूरी ने इनका आगे कौन खड़े थे ब्रिगेडियर साथ ब्रिगेडीर साब ब्रिगेडियर साब को का अने लगी भाया तक हो गया सुबहा सुबहां के वक्त हमारे जो हंट्र जहाज के उस समें जो जहाजे थी वह हंटर जहाज थी यह एitives जहाजे også रातमें नहीं दूड़ लेकिन दिन में उड़ सकती थी रात भरतक कुलदीर सिंग चांदपूरी ने ऐसा कुचा पाकिस्तानियों को इतना कुच लिया कि बहुत हुआ तो बाकी का कसर पुद्धियों को इतना भायानक तब आही मचा है सब पाकिस्तान के दाजोगा मैंने बहुत फूरते में देखी लेकिन आज भी दिमाग पेम पैस है उसका पूई तरह धोस्त हो गया इतनी बहानक यह दो पाकिस्तान को पाकिस्तान के भागना पड़ा ब्रीडियर साब भागे नहीं कि अधिया जान ले लेगा सब हमेजें पाकिस्तान के टेंको को अपने यहां रख लिया है म्यूजियम आज भी जाके देखिएगा न तो इन टैंकों को डर के मारे पाकिस्तानी छोड़के भाग गए भागो भाई यहां पर यह 120 जवानों का जलवा था और पाकिस्तानी कहते है कि हिंदुस्तान के लोग क्या लड़ेंगे अरे भाईया हम चीन पे वीडियो बनाए थे आप पे यहां बनाए थे जो आप लोग को बोल रहे थे कि हिंदुस्तानी के लुकात नहीं दिखी आपको अवकात दिखाते आपकी यह अपका टांक है अकर यह हिमत है तो लेकर जाके दिखे लिए हाल तो यह हो गया था ना कि हम लोगों ने जो पाकिस्तानी योग की जान ली थी तर के मारे वो लास उठाने नहीं आये थे, लास को गी दखा गये थे सब, हम लोग बोल ले थे कि बढ़ देखे लास लेके चल जाओ, तो आज भी वो नहीं सुध रहा है, आज भी हमने जो चाइना पर वीडियो बनाया था, उस पर वो हमको धंकी देता है, कि भारत की आरमी क कुछ नहीं कर सकती है, अरे भाया, आप सोचिएगा भी मत, अभी के समय में तो मत सोचिएगा, जनते हैं क्यों, देख लीजे इधर, अभी कौन बईठा है भारत में समझ में आ रहा है, आप लोग तो पहले पाकिस्तान वाले लोग, इस बात पर रिसर्च किजिए, कि इनम मर टूटी, और पाकिस्तान का पूरा मनोबल टूट गया, इसे को इसे दो दिया सब, बता ही, इतना भायानक दोए जाता है, तो ये शुरुवाद, शुरुवाद तो इन्हों ने कि या तीन तारी को, चार तारी को हमने दो दिया, अब बचा नेवी, नेवी कही कि भईया, आर्मी को पका दिये, एरफोर्स को मौका दिये, रात में आर्मी दोई, सुबह में एरफोर्स दोई, हम नहीं दोएंगे, क्या, हम भी दोएंगे, नेवी कप पहुची, 5 दिसंबर 1971 को कराची पहुची, और कराची में जब पहुची न, तो कराची को तबाह कर दिया, इतन और फश्रह पाकिस्तान का कमर चुप पाकिस्तान हें सब करें। जब अधर मारकिस्तानी जे बॉरा गया हकता है। पकिस्तानी बादर ऑधता है। तो यह पनल में पढ़ना कोता चूस्तानी सब अटे आङ वैफ गहारखणार अभी इनसे गहायाँ है। पूरा राज्य चला जाएगा हिंसे बलुचिस्तान चुपके गई थे लो गुवादर बंदर गापे अगर हम जूट बोल ले हो तो आप खुद पता किजिए का अपने यहां के इतियास में हिंदु पूरे पाकिस्तान आप देखें करांची के क्या हाल हुआ था उस समय हमारी यह नेवी ने क्या हल किया था पाकिस्तान का जितना जहाज बस मिल जाए कि भई यहाज किसका है तो जब पता चले कि भई यहाज पाकिस्तान का यहालो जा रहा था जहाज का यहां देख लिए इनका पूरा धस्त का भई अईसे मारा जाता है हां अरे बच्चा को बच्चा इंडिया की नेवी ने भी हद कर दिया बते इस तरह मारा जाता है यहां दिख लिए पूरा का पूरा धजी उड़ा दिया इन लोगों को अरे बाई बच्चा है बिगड़ गया है तो थोड़ासा आराम से नमारियेगा कि इस तरह से मारा पूरा पाकिस्तान के करांची बंदर गाहे उड़ गया तो पाकिस्तान का इधर से तो पूरा का पूरा धर्जी उड़ा दिया अभी शुरुआत हुए युद के केवल दो दिन हुए है आप दिल ठामके रखिए अभी युद लंबा चलने वाला है तीन दिसंबर को इस्टार प्रे चार दिसंबर को हम लोग लो को अब पाकिस्तान ने भारतियों को तबाह करने के लिए भारत का सबसे खतरनाग जहास था आइन्स विकरांत को बरबाद करने के लिए इसने यहां से भेज़ दिया आइनस पीएनस गाजी को गाजी एक पंडूबी थी उसको आदेश दिया गया कि जाके मारके आओ किसको बिक्रांत को क्योंकि अगर बिक्रांट जहाज डूब जाता तो वाकई उस समय हमको युद्ध जीतने में बहुत दिक्कत आगी तो यह गाजी कई से डूबा इसको हम लोग खराग जहाज से मार दी तब इधर समझते हैं कि जब उधर इतना भयानक धोय हैं तो इधर कितना ब एप किया मडर किया और इनका साथ दे रही थी इधर से हमारी इंडियन आर्मी और उपर से हमारा एयर फोर्स यह तबाह कर दिये थे इनको भागने के लिए भी जगा नहीं था और इसी में इनका सब से बड़ा सरदर्द बन गया था इंडियन नेवी क्योंकि इनको जो यह पूरवी पाकिस्तान है, इनको मदद जब ही मिलेगी, तो इधर से ही मिलेगा, अब बते हैं, यहां से तो कोई जाएगा नहीं, बेखूब भी नहीं होगा, इधर से मदद करने जाएगा, रास्ते में एरफोर्स मार की गिरा देती थी, ट्रक वगरा जाएगा नहीं, तो से यह इन लोग मदद देते थे, भया यहां पर जो इनके फोजी लड़ रहे थे, उनको खाना पीना भी खतम हो गया था, अब इनको बरबाद कर दिया भारत, इनस विकरांत, इनस विकरांत उस समय का बहुत बड़ा जहास था, इस साउथ हेसिया के देशों का, और यहां से इतना बड़ा जहास था कि उसके उपर से लड़ाकू जहाजे उरती थी, वो एयर फोर्स यहां से भी बं मारता था, मिसाइले मारता था, उपर से लड़ाकू जहाजे और हेलिकॉप्टर छोड़ देता था, ताकि मुक्ती वाहिनी को कोई दिक्कत ना है, मुक्ती वाहिनी म इधर हम लोग ने उड़ा दिया कराची, इधर उड़ा दिया हम लोग ने चटगाओ, अब मुक्ति वाहिनी को कोई खास दिकत नहीं आ रहा था, अब पाकिस्तान ने कहा कि हर हाल में इस विकरांत को बरबाद करो, देखिए ये विकरांत है, विकरांत जहाज जो था, इसके आपको लड़ाकू जहाजे दिखें, PNS गाजी को क्या आदेश दिया गया था भाई, कि तुमको जाना है और इस विकरांत को, विकरांत को बंगाल की खाड़ी में जाने के बाद इसी में डुबा देना है, अब पाकिस्तान वालों का इतना दिन तो अच्छा था नहीं, बा पाकिस्तानी नेवल सिप, PNS गाजी, ये मारने आ गया किसको, विकरांत को, इस PNS गाजी को, अगर कोई मार के डुबा सकता था, तो वो था INS राजपूत, लेकिन ये जो INS राजपूत आप इमेज में देख रहे हैं, ये उस समय समस्या क्या था, इस INS राजपूत के साथ कि इसकी इन्यन में कुछ खराबी आ गई थी, और ये बिगड़ गया था, और बिगड़ के इसको विसाखा पटनम पे बनाया जा रहा था, रिपियर किया जा रहा था, इन्यन ही गड़बड हो गया था, तो भारतियों का यहीं पर दिमाग काम आया, भारतियों ने सोचा, क कि हिंदुस्तान में पाकिस्तानियों के कुछ न कुछ जासूस होंगे और वो पाकिस्तान को पल-पल की खवर दे रहे होंगे भारतियों ने क्या किया आई एनस विकरांत के जितने भी अधिकारी थे उनसे कहा कि आप लोग अपने घर फोन कीजिए फोन कीजिए कि हम विसाख साखापटनम में 10 दिन रुकेंगे हमारे लिए तुम लोग खाना पीन अच्छा से बनाओ लड़कों से उन लोगों को ख़वर किला दिया साखापटनम में जितने मचवा रहे थे उनको कहा गया कि आप लोग हड़े बहुत बड़ा जहाज आने वाला है बहुत बड़ा आख की तरह फैल गई पाकिस्तानीयों को अब पाकिस्तान में खवर लग गई कि भाईया आई एनेस बिकरां तो यहां नहीं है आई एनेस बिकरांट विसाखापटनम पर पीएनेस गाजी की मौत यमराज इंतजार कर रहा था आई एनेस राजपूत इस गदहा जो था यह भी बाहर निकला हुआ है पानी के अंदर रहती है और आई एनस राजपूत देखा कि यह आ रहे हैं वह पिए आई एनस राजपूत को मारता कि से पहले ही आई एनस राजपूत मार के तबह कर दिया PNS गाजी को PNS गाजी को डूबने के बाद पाकिस्तान को बहुत बड़ा सदमा लग गया पाकिस्तान को यह हसास हो गया कि अब हम कभी नहीं जीत सकते हैं क्योंकि यह PNS गाजी अमेरिका से खरीदा हुआ एक बहुत ही सकती सालिक पंडूबी थी जिसे कोई डूबा नहीं सकता था और हम ने उसको इस जहाज से डुबाया जो जहाज खराब हो चुका था जिसका इन्यन खराब था भारती सेना का मोराल पूरे साथवे आसमान पर ठाए और पाकिस्तानी दिन पर दिन इसे उद्धने जीता है भाई अब क्या करेंगे तो पाकिस्तानी यों अमेरिका में फोन किया आप कुछ कीजिए, अमेरिका में उनो में मुद्दा उठा दिया, United Nation Organization, अमेरिका तो, oh my god, पाकिस्टानियों नों पर जुलूम कर रहा है, तो रसिया उस समय हमारा साथ दिया, कहा कि तू देर जानता है जुलूम कर रहा है, बारत जो कर रहा है, हम इस प्रस्ताओं के दम तोड़ दी, अब पाकिस्तान कहां, अमेरिका से, कि भाया, आप ही हमको बचा लीजी, तो अमेरिका भारत, पाकिस्तान के ती ओर से भारत पर हमला करने के लिए, अपना सबसे खतरनाक जहाज भेज दिया, सातवा बेडा, देखेंगे, सातवा बेडा को अगर, इतना भ दिकरांद से डबल था, इसके अब दिकरांद नहीं टिक पाता, अब इंदरा गांधी भी तेंशन में रविन ले, तम उस समें इंदरा गांधी को याद आया, कि भाया, हमारा एक और तो हम सम्झोता कर क्या है, अगर अमेरिका पाकिस्तान का साथ दे सकता है, तो रूस से ह अब देखेंगे, यह रूस का चालीसवा बेरा है, यह अपने भारी भरकम जहाजों के पूरे ग्रूप के साथ चल दिया, का अगी चल भाया, देखते तुमको को कोन मारेगा भारत को, और अमेरिका को सीधा का दिया, कि भाया, विकरांद पर अगर अपने हमला किया, तो य हमला हम रूस पर हमला माल लेंगे, यहां पर ख़ड़ा था भारत का विकरांद, और उसकी सपोर्ट में खड़ा था रूस का चालीसवा बेरा, रूस ने यमन से अपनी एर फोर्स को भी का दिया था, कि भाया, तुम भारत की देखबाल करना, तो भारत की सुरच्छा के लि हम लोग बंगलादेश की भलाई सोच रहे थे, और अमेरिका का सातवा बेड़ा, रूस का ब्रिटेन का एगल, हम लोग के खिलाप था, और हमारा अपना विकरांद, और रूस की एर फोर्स और उसकी चालीसवा बेड़ा हमारे साथ थी, यह फूरी तरह से बांडरी बना द हादिया समुंदर के उपर, ताकि सेटलाइट से और दूसरी निगरानी से देखा जा सके, और यही हुआ भी, वो लोग रूस के इतने खतरनाक जाहाजों के ग्रूप को देखकर घबरा गए, इतना घबरा गए, कि ब्रिटेन ने का आता है, वी आ टू लेट, ब्रिटेन का इगल बेडा, अमेरिका के सातवा बेडा से करायगरे, उधर मत जो, बहुत देर हो गया है, वो पहले पहुच गया है, अम्मारे का वहीं तबाह हो जाओ गया है, तो सातवा बेडा ने धंकी दिया, कि हमारे जहाज में परमाडु बम लदे हुए, तो चालीसवा बेडा ने कौन गीनेगा, बाद में गीनेगे, आज आओ देखते हैं किसके पास कितना है, तो रूस ने हमसे सची दोस्ती नी भाई थी, और इधर सेख मुझे बुर्रामान की जो मुक्ति भाही नी थी, वो अपना काम कर रही थी, अब भारत आरपार की लडाई में था, पाकिस्तान ह हर मोर्चे पर हारते जा रहा था, भारत सरकार ने पाकिस्तान पर मनोवैज्यानिक दबाव बनाने के लिए निर्मलजीत सिंग अरोडा ने एक प्लान बनाया, उन्होंने एर फोर्स को पूर्वी पाकिस्तान, यानि जो अभी बंगलादेश है, तो धाका के ऊपर एयर ड्र इसको ख़बर को आग की तरह फैला दिया, और इसमें हम धन्यबाद देना चाहेंगे हाथ जोड कर BBC News का, और BBC ने चाप दिया कि इंडियान एर फोर्स ने धाका पांच हजार एयर ड्रॉप करा दिया फोजियों को, अब ये गली-गली खोच-खोच के पाकिस्तानी फोजिय अब ये फोजिया रहे थे सब, रियलिटी में फोजी नहीं थे, पुतला गिराय गया था, एर ड्रॉप करके, अब वोग दर के मारे भाग गया यहाँ पर, अब एयर फोर्स ने देखा कि उसके ये छोटे से मेगनिवाज्यानिक दबाओं का इतना खतरनाक असर पड़ा है, एर फोर्स ने काई कि अब एक काम करते हैं, अब आर पार काउप, ठोग दालते हैं पाकिस्तान को, अब जो होगा सो देखा जाएगा, एर फोर्स ने बंगलादेश के जो गवर्नर थे, उनके घर पर हम लाग गया, अब वो घर में नहीं थे, वो तो बच गया, बचने के ब उतरपरदेश, बिहार, महराष्ट, वहाँ पर भी गवर्नर होते हैं न, समवेधानी की साब से गवर्नर मारिक होता है, उस जगा का, त्याक पत्व दे दिये, सोचिए, ये धर था उनके अंदर, निर्मल जीत सिंग अरोडा, जो लेफ्टिनेन जनरल थे, जनरल तो हमारे म आदा घंटा में विचार कीजिए, आप सरेंडर करते हैं कि नहीं, अगर आप सरेंडर कर देंगे, तो हम आपको गारेंटी देते हैं कि आपके सैनिकों को जिन्दा रखा जाएगा, और अगर आप हमारी बात को नहीं मानेंगे, देखिए, गवर्नर साब के घर है, कोई ठी कि जल्दी से जल्दी इस युद्ध को खतम किया जा, क्योंकि अब यह अंतराष्टिय मैटर हो चुगा था, अब अमेर्का अपना नाक पे ले लिया था, कि भईया, हमारा जहाज मार की गिरा दिया, प्येनस गाजी उसी की पंडू भी थी, तो पाकिस्तान को दिया, अब भी जाजी क्या कर सके, निया जी को आधे गंटे का टाइम दिया गया, 16 दिसंबर 1971, याद रखियेगा दिन, 16 दिसंबर 1971, यह हमारे इतिहास का, 13 दिन के युद में हमने पाकिस्तान को धूल चटा दिया, क्योंकि 3 दिसंबर को पाकिस्तान ने युद श्टाट किया थ और 16 दिसंबर हम लोगों ने जनरल निया जी से आत्मसमर पड करवा लिया, और आत्मसमर पड आप देखना चाहिए, जनरल निया जी का, इन्होंने हमारे लेटियन जनरल, निर्मल जीत सिंग और ओडा के सामने आत्मसमर पड साइन किया, और इनकी आखों में आंसु था, एक देश के सेनापती के लिए इससे सरम की बात क्या है जो गिनीज बुक में नाम रेकॉड करा दिया गिनीज बुक में कैसे देखिए पाकिस्तान के लोग हम को हम चाइना के वीडियो बनाए थे उस पर कमेंट कर रहे थे कि इंडियन आर्मी कुछ नहीं कर सकती देखो बंग देखिए अपने इस्टार नोच के उतार दिया कि भाया हम लिजे आत्मसमरपड कर रहें बेल्ट उटार के देदिया आप चलिए जहां ले जा रहे हैं जतना लाठी माया आत्मसमरपड यह वही पाकिस्ताने याद रखिया हमारे 120 सैनिकों ने आपको धूल चका दिया था लोगे वाला में केवल दो सैनिक मरे पर लोगे वाला में पूरी की पूरी आपको भगा दिया था चार दिसंबर को ही और आप याद कीजिए बहुत बहादूर बनते हैं ना 93,000 फोज आपकी हार के गई है यहां से इतना बड़ा हार दुनिया में आस तक कहीं का नहीं हुआ पाकिस्तान की आर्मी बहुत कमाल बहुत के बाद में नाम है यह उसके चेहरे पर यह मुस्कान थी कि बंगलादेश अब स्वतंत्र हो गया धाका इंद्रागांधी का स्टेटमेंट था धाका स्वतंतर रालधानी है स्वतंतर बंगलादेश की यह खुशी थी बंगलादेशियों के चेहरे पर जिनकी बहनों की इज़त आबरू लूट ली गई थी उन्हीं देश की फोजीयों के द्वारा जिनके यह जो नियाजी बंगलादेश में तो यह यह नहीं पूछे थे कि बंगलादेश का इस्तिती क्या है यह पूछे थे कि जिन लड़कियों का रेप हुआ है और कहां है सब दिखा तो मतलब इवी जाके करेंगे यह हाल था यह इनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी बाद फिर मुझीबुर रह बंगलादेश की कमान समाले भूई है सेख हसीना हमको याद है जब भारत आई थी एयरपोट पर पर रिसीब करने गया थे जबकि ऐसा नहीं होता है सायद ही बंगला देश की परधान मंत्री को पूरी दुनिया में कोई बड़े देश का राश्पती रिसीप करने जाए परधान मंत्री रिसीप करने जाए तो भारत अपने पडोसीयों का इतना ख्याल रखता है चाए वो नेपाल हो भुटान हो सब के साथ अभी हाल फिल हाल में नेपाल के लोग थोड़ा गुस्सा है लिम्पया धूरा काला पानी को लेके लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारा नेपाल के साथ कोई घराब रिष्टा है हमारा नेपाल के साथ रोटी और बेटी का रिष्टा है बंगला देशियों के साथ हमारा बहुत ही में फेमस है जहाजों के मरमत में जहाज के रिपेरिंग में बहुत आगे निकले हैं बंगलादेश के लोग आई होप आप समझ गया होंगे इस युद्ध के बाद अगर भारत चाहता तो भारत पाकिस्तान के पस्चिमी भाग को भी कपजा कर लेता है उनके 93 आजार फोज तो कभी मुंबई में बंबलास्ट कभी 26 ग्यारा का हमला यह हम चाहते तो उस वक्त भी जीत सकते थे यह पाकिस्तान वाले आप जो कहते हैं कि यह हमारी तो भारतिया सेना की रहमों को जादा है वरना 1922 में जो जादा है आप लोग को कहीं का नहीं छोड़ती आप हिंदुस्त को आप सब्सक्राइब करिए लाइक करिए हम यह कभी नहीं कहते हैं लेकिन हम यह जरूर कहते हैं कि आज एक लाइक बनता है हमारे इन बीर सिपाहियों के लिए और शेर करो यार करो यह वीडियो बहुत जादा इंपर मेंट करते हैं हम आप भादियों से लड़े नों इतना से अर कीजिए इतना से अर कीजिए कि पाकिस्तान पर पहुंचे और वहां का बच्चा बच्चा इस वीडियो को बच्चा लोग देख रहे हैं बारतिय सेना का जो डर है वह बैठ है यह डर जरूरी है उनके प्रीज गाइस शेयर करना चाहिए और हां कोई भी देश क हो हर देश को अपनी सैनिकों के लिए संबान करना चाहिए हम यह कोई मनगड़त कहानी नहीं बता है हम अपनी सैनिकों की वीर गाथा बता है जो एटुजेट और छरस सही चीजे हैं आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे साथ बोलिए आप भारत माता की जय पाकिस्त की चाइना यूद के बारे में भी बता देंगे जाद रखेगा चाइनीज और पाकिस्तानी इस वीडियो को डिसलाइक जरूर करेंगे आप उपर भारी पढ़िएगा यह वीडियो आप सम्हाल के रखेगा अपनी पीडियों को दिखाएगा कि हमारी सेना कितनी बहुत कमार हम अपने बीर जवानों के लिए जाहिन हम बहुत ही सवभागे साली है जो उपर वाले ने हमें हिंदुस्तानी बनाया आइप प्राउड टू बी इंडियन जाहिन है मैं भी प्राउड हूं कि मैं एक इंडियन हूं ओ माइग गाड बहुत ही कमाल खांसर थैंक इस वीडियो आपने ये वीडियो बनाई एंड हमें ऐसा नहीं है कि हमें पता नहीं है इन चीजों के बारे में बट हमें पता होते हुए भी हम अपने बच्चों तक पास-on नहीं करते हैं हम अपने आसपात की लोगों तक पास-on नहीं करते हैं इन सब बातों को कोई उतना सुनना नहीं जाता उतना इंट्रिटेंग नहीं लगता है ये ऊपर बहुत सारी मोवीek बन चुकी है ये अन्ट उसमें स्टोरी दिखाई गई है उसमें स्टोरी इसी दिखाई गई है जो किसा साली क्या से उसर्们 बताया गए कि ऐसorit ऑटना जी अंट यmm इंडिया के खूफिया एजेंसी कौन थे, इंडिया के उस समय के खूफिया लोग कौन थे, किनोंने information दिया था, किनोंने लड़ाया की थी, जैसे कि उन्होंने बताया है, border movie की बात हो रही थी, तो starting में जो नहीं से 71 वाली जो border, जो लोंगे वाला में, जो border movie बनी है, वो जो ह पहानी बताता है, जो आलिया बट की राजी movie है, वो वहाँ पे जो PNS जो गाजी को भेज रहे थे, वहाँ वाला बताया गया था, दैड की पूरवी पाकिस्तान जो की था, उसको गाजात कराने के लिए इन लोगों ने नेवी की तरफ से भेजा है, तो वो चीज का information आलिया कितना वो लेके और उस तरह से किया था, which is a great thing, और लड़किया भी बहुत जादा बहादूर रही है हमारे देश की और लड़के भी बहुत जादा बहादूर है हमारे देश के, तो I am really proud कि मैं एक Indian हूँ, and जहां तक बात थी, यहां पे, Bangladesh पे, I think Bangladesh and India, Bangladesh के आजादी पे, I don't know, कि कौन सी movie बनी है, अगर कोई आपको पता हो, तो आप जरूर से comment down करना कि Bangladesh वाला कोई movie है या नहीं, लेकिन मुझे जितना लगता है, that कि, अगर हम चाहते, तो हम कश्मीर भी ले सकते थे, अगर हम चाहते, तो हम Bangladesh को भी अपने देश में मिला सकते थे, that कि, नहीं, हम ल दिसम्बर से ये युद्ध शुरू हुआ था, और 16 दिसम्बर को कह रहेंगी, खतम हुआ, तो लगबाग 12-13 दिन तक ये युद्ध चला, एंड उसमें कितना सारा पैसा लगा होगा हमारे देश का पैसा लगा हो, क्योंकि Bangladesh के पास तो उस टाइम कुछ भी नहीं था, उस मुझे लगता कि उन लोगों के पास कुछ ऐसा था, बट हर चीज करना, खाना प्रवाइड करना, सैनिकों को हर चीज प्रवाइड करना, इस रिली निसेसरी, तो इतना सारा पैसा लगाने के बाद हमने देश की मदद की, एक अपने परूसी देश की मदद की, I don't know, उसके इसे नहीं ब shitty हैं, बट हम अगर चाहते हैं तो हम बंगलादेश को पी अपने देश में मिला लेते, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया, तो मैं यह बोल ना चाहूंगी की कि एक Indian होना बहुत ही मुश्किल है, एक Indian ऐसे नहीं बनते है, आगर हमारे घून में इंडिया है यार, हमने हम लोग Indian है ना हमारे अंदर वो inbuilt है, हमारे अंदर इतनी दया है कि हम दूसरों के मदद करते हैं, उसको बिना कुछ लिये, बिना उससे कुछ लिये तो that is kind of हम लोग खुद अपने जनम से हैं तो हमारे को जनम से यही सिखाया गया है हम कभी किसी और पे जुलम नहीं कर सकते हैं तो और जो जुलम करते हैं उनको तो अच्छे जे सजा भी देते हैं हम लोग लेकिन हा उस पे डबल जुलम नहीं करते हैं आसा नहीं कि हा उसके घरवालों पे जुलम करने लगए जैसा कि पाकिस्तानी के वॉर्स में आपने देखा ही कि वो लोग बॉडी तक नहीं लेके जा रहे थे वो लोग गोल रहें भी रहते कि हम लोग कुछ नहीं करेंगे भाई आप लोग लेके जाओ अपने घर वालों की बोडी बट वो लोग नहीं लेके गए लोग इंसान अलग अलग है इंसानों की थिंकिंग अलग अलग है बट या कुछ ऐसा ही इतिहास रहा है जिस वज़े से पाकिस्तानीस बदनाम है और वो ज्यादा तर टेरर को फैलाने में के लिए भी दोशी माने गए हैं और यह मैं नहीं कह रही हूँ यह पूरा इतिहास कह आखी बहुत सी चीजे हैं जो कि कह रही है तो हम इन सब को जुटला नहीं सकते हैं यह एक वीडियो यही तक है आपको इंटरेटेइनिंग लगी होगी यह वीडियो और एंटरेइन्मेंट से बहुत ही ज़ादा आपको इनवार्मेटिव लगी होगी आपको फुरू आप वीडियो एक गूसबम सब आया होगा दैट की यार हमारा इतिहास इतना जादा बुलंद है हमारे इतिहास में ऐसे ऐसे लोग रहे हैं जिस तरह से वो लोग सब लड़ाई किये जिस तरह से उन लोगोंने बहादुरी से लड़ा है न यार सेलफलेस होके लड़ाई की है क्या बोलू मेरी मतलब एक तम बहुत जादा मैं emotional हो गई हूँ जिस तरह से ये सारा वीडियो था तो I hope कि आपने enjoy किया होगा ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो definitely say वीडियो को एक like करना and share जरूर से करना guys इस वीडियो को जितना हो से कर अपने बच्चों को दिखाओ and share करो मेरी बाकी वीडियो अपने बच्चों को मत दिखाओ चलेगा लेकिन ये वीडियो definitely say जितने भी out there बच्चे है उनको दिखाओ उनको दिखाओ कि यार हमारा इतिहास कितना जादा प्राओडबल है कितना जादा बुलंद है कितना जादा हम लोगों की अंदर वो you know we are Indian we are proud to be Indians like oh aisa wala feel है so yeah so thank you for watching my video bye bye guys